सब्सक्राइब करें Fully4world यूट्यूब चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी न्यू तमाम आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और आज की इस वीडियो में हम जो है कैबिनेट जो Floor standing AC है उसका ये पार्ट टू है। जैसे कि पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इसकी आपको कुछ बेसिक चीज़ों का नॉर्मल ओपन करने के लिए, सर्विस तक पहुंचने के लिए काफ़ी चीज़ें बताई थी, मतलब कि आपको इसका कवर वगैरह कैसे हर चीज़ आपने ओपन करनी है। जो न्यू टेक्नीशियंस हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो थी और ये भी काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। इसमें हम इसका मुकम्मल अंदर से जो है ब्लोअर और ये सारी चीज़ें निकालना सीखेंगे, ठीक है। अभी सबसे पहले हम इसका जो टॉप कवर है वो ओपन करेंगे। लास्ट वीडियो आपने अगर नहीं देखी तो वो लाजमी से देखें, आपको बेनिफिट होगा। तो यहाँ पर जो है इसका हमने ब्लोअर और ये ब्लोअर के साथ इसका जो evaporator है वो ओपन करना है। तो ये साइडों पर स्क्रू लगे हुए हैं, ये स्क्रू भी हम ओपन ओपन करेंगे और ये वाले भी ओपन करेंगे ताकि ये पाइप जो है ईजिली बाहर आ सके, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर जो है हमने क्या करना है, हमें जो है यहाँ पर कर लेना है। सबसे पहले ब्लोअर को हम रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। रिमूव ब्लोअर जो है वो रिमूव करना बहुत ईजी है। इसके फ्रंट पर ही जो ब्लोअर के ऊपर ही जो है सामने आप सेंटर में देखेंगे तो आपको स्क्रू देखने को मिलेगा जो कि इसका नट है, ठीक है। तो नट को आपने जो है ओपन करना है की की मदद से या रेंच की मदद से आप इसको ओपन कर लें। ये क्लॉकवाइज कुछ के होते हैं और कुछ के एंटी क्लॉकवाइज ही मूव होकर खुलते हैं, तो इसके एंटी क्लॉकवाइज ही ओपन हो रहा है, कुछ के जो है क्लॉकवाइज होते हैं। तो आप वो नॉर्मली थोड़ा सा आप यानी कि ज़ोर लगा लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसने लेफ़्ट की तरफ जो है मूव होकर ओपन होना है या राइट की तरफ। तो ये वाला जो है हमने इजीली रिमूव कर लिया है। अब यहाँ पर ये इसका एक लॉक होता है, ठीक है, इसको आपने बाहर निकाल लेना है, ठीक है। इन दोनों को आप जो है सेम बाद में अगर लगाना पड़े तो आप लगा सकते हैं, यानी कि इसको आप संभाल लें। अब यहाँ पर जो है आपने क्या करना है, इसको ब्लोअर को आपने अपनी तरफ खींच लेना है, ठीक है, ईजीली स्ट्रेट रख के, ठीक है, खींच लेना है। अगर कभी अटके, कभी चांस ऐसे होता है अटक, अटकता भी है लेकिन मोस्टली आ जाता है ईजिली बाहर। तो अगर कभी अटके तो आप इसके फ्रंट साइड पर जो इसकी शाफ्ट थी उसको हैमरिंग थोड़ी सी करें, इसको पकड़ के रखकर, यानी कि इसको अपनी तरफ खींचें और उस पर थोड़ी सी हैमरिंग करें, ईजिली ये बाहर आ जाता है, ठीक है। हमारा नॉर्मली ईजिली बाहर आ गया है। अभी आपने इसको स्ट्रेट रख के, यानी कि साइडों से देखते हुए, क्योंकि ये आप देखेंगे इसकी फिटिंग है तो पूरे पूरे साइज़ का होता है, बिल्कुल स्ट्रेट रखते हुए लेफ़्ट राइट ऊपर नीचे से देखते हुए ईजिली आप इसको थोड़ा सा मूव कर करके ईजिली बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। बहुत इजी है, इसको आप इजीली जो है बाहर हाई प्रेशर वॉशर से वॉश कर सकते हैं। इजीली वॉश करने के बाद आप फिर ऐसे ही इसमें फ़िट कर देंगे। ये है इसकी फ़ैन मोटर। यहाँ पर जो है आप इजीली जो है सर्विस करने के लिए पानी ना लगाएं कभी भी, क्योंकि यहाँ पर फ़ैन मोटर है तो इसमें पानी चला जाएगा तो ये ख़राब हो जाएगी, शॉर्ट हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। तो आप गीला कपड़ा करके अंदर से, यानी कि यहाँ से इसको अच्छे से जो है ओपन कर सकते हैं, या इसको साफ़ कर सकते हैं। अगर मोटर को आपने ओपन करना है तो इसके लिए स्क्रू लगे हुए हैं यहाँ पर, इसके नीचे इसकी वायर्स जा रही है, इसकी फिटिंग भी आप ये स्क्रू ओपन कर लेंगे तो ये इसकी वायर्स भी आप निकाल पाएंगे, ठीक है। नीचे भी एक दो स्क्रू लगे होते हैं।
और मोटर के भी चार नट हैं चारों साइडों पर, वो भी आप इजीली निकाल सकते हैं अगर आप निकालना चाहें। मोटर भी कभी चेंज करनी हो तो बहुत ईजी है। अभी यहाँ पर जो है इसको मैं वापस यहीं पर लगा दूंगा ताकि ये हमारे नट्स यानी कि घूम घूम ना जाएँ, तो यहाँ पर लगा दूंगा। सर्विस करने के बाद हम फिर इसको यहीं से उतारेंगे और अपना काम कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है अभी हमने ये चीज़ कंप्लीट कर ली है सबसे पहले ब्लोअर। अब हम जो है इसके बाकी चीज़ों को देखेंगे। यहाँ पर जो है इसके ये पाइप्स हैं, ठीक है। पाइप्स के ऊपर जो ये लगी हुई है इसकी एक फिटिंग, ये हम इसको रिमूव करेंगे क्योंकि इसको रिमूव करने से हमारे पाइप इजीली बाहर आएंगे, नहीं तो अटकेंगे। अभी जो टॉप कवर है उसके जितने भी स्क्रू हैं वो मैंने ओपन किए हैं, ऊपर की तरफ ही लगे हुए होते हैं, वो सारे स्क्रू आप साइडों से ओपन कर लें और टॉप कवर ऊपर उठा लें। ये आपका पहला काम है एवेपोरेटर को निकालने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये जो ड्रेन है इसके ऊपर ये फिटिंग लगी हुई है, ये जो है यहाँ पर लेफ़्ट राइट दो स्क्रू हैं, इनको भी आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। ये ड्रेन के ऊपर लगे हुए हैं और यहाँ पर ऊपर की तरफ दो स्क्रू हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। एक ये है बिल्कुल कॉर्नर में, ठीक है, और एक इस तरफ लेफ़्ट और राइट इसके एवापोरेटर के, ठीक है, ऊपर दो स्क्रू लगे हुए हैं, किसी में तीन चार भी लगे हुए होते हैं और होते ऊपर ही ऊपर की तरफ ही हैं। टॉप कवर खोल के ही आपको दिखते हैं और इजीली टॉप कवर खोलने के बाद ही आप ओपन कर पाते हैं, ठीक है। ओपन कर लिया आ, हमने। अब ऊपर वाले स्क्रू ओपन करने हैं, ठीक है, और नीचे वाले जो लेफ्ट राइट दो स्क्रू थे वो ओपन करने हैं। जस्ट हमने इसको सिर्फ फिर बाहर निकाल लेना है। तो मैं आपको साथ साथ दिखाता रहूँगा कि कैसे आपने इसको बाहर निकालना है, ठीक है। ये सर्विस करने के लिए ही हमें निकालना पड़ता है, ठीक है। वैसे इसकी मतलब उसके अलावा तो ज़रूरत नहीं होती। लीकेज इनके अगर हमें प्रॉब्लम मिले तो लीकेज भी सॉल्व करने के लिए निकालना पड़ता है, ठीक है। तो लेकिन मेरी कोशिश है कि आपको मुकम्मल डिटेल से हर चीज़ क्लियर करूँ। तो अभी यहाँ पर जो है लेफ़्ट राइट ये जो दो चीज़ें हैं इसको हम देख लेते हैं। यहाँ पर नीचे वाली हमने फिटिंग ओपन कर दी हुई है, ऊपर वाले ये जो है लेफ़्ट राइट जो है अभी मुझे पता चला कि ये तो इसके ड्रेन के लिए है, यानी कि ये हमारा जो है ये आप देख सकते हैं वैसे ही हिल रहा है। जो लेफ़्ट राइट वाले हैं मैंने समझा शायद कि इसके साथ ही फिटिंग है, कुछ यूनिट में इसके साथ भी होती है, ठीक है, वो आप देख सकते हैं। इसलिए इसको थोड़ा सा मूव करके आपको पता चल जाए। तो ये इसके अलग से है, ये इसलिए है यहाँ पर ताकि जो ड्रेन का पानी है वो इसमें टपके ईजिली, यानी कि इसमें से स्लिप होकर ड्रेन में आ जाए। एवेपोरेटर से पानी उस जो बैक साइड पे ये जो पतरी लगी हुई थी इसकी मदद से पानी ड्रेन में ईजिली आ आ सके, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर नीचे की तरफ तो हमें स्क्रू नहीं मिले कोई भी, ऊपर ही दो स्क्रू हैं जो कि इसके मेन स्क्रू है जिसके ऊपर ये असल में टिका हुआ है, अटका हुआ है। तो लेफ़्ट राइट वाले हम दोनों स्क्रू को ओपन कर लेंगे। इसमें आपको एक लड़के के साथ हेल्पर की ज़रूरत ज़रूरत पड़ती है क्योंकि वो पकड़ के रखे नीचे से इसको, ताकि एकदम स्क्रू ओपन होने से इसका वेट होता है तो वो नीचे की तरफ ड्रेन को डैमेज ना करे। नीचे से पकड़ के रखें या आप एक हाथ से इसको अच्छे से पकड़ के रखें और ऊपर से स्क्रू खोलें, ठीक है। एक लड़का अगर आपके साथ हो हेल्पर तो काफ़ी अच्छा रहता है, हेल्प हो जाती है। अब यहाँ पर ऊपर वाले स्क्रू हमने ओपन करने हैं और बस जस्ट हमने इसको ऊपर की तरफ हमने जो है लेफ़्ट राइट यानी कि करके इसको ईज़िली बाहर निकाल लेना है। तो अभी मैं आपके सामने प्रैक्टिकल इसको बाहर भी निकालूंगा, कैसे इसको बाहर निकाला जाता है। थोड़ा बहुत अटकता है लेकिन ईज़िली ये बाहर आ जाता है एवापोरेटर। तो अभी हम जो है क्या कर लेते हैं, इसमें एवापोरेटर के स्क्रू ऊपर से ओपन हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको एवापोरेटर को बाहर निकालेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ऊपर से सिर्फ दो स्क्रू आपने ओपन किए, नीचे से आपको कुछ ओपन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जैसे इसकी जो नीचे फिटिंग थी जो कि पाइप के आगे आ रही थी वो आपने सिर्फ ओपन करनी थी। अभी यहाँ पर जो है मैंने इसको निकालना है बाहर, तो बस स्क्रू मैंने उतार दिए थे। तो अभी मैं इसको ऊपर की तरफ उठाऊंगा और लेफ़्ट या राइट से एक तरफ से थोड़ा सा पहले बाहर निकालूंगा और दूसरी तरफ से फिर हम इजीली इसको बाहर निकाल पाएंगे। तो आपने देखा कि हमने बहुत ही आसानी से इसका एवापोरेटर जो है वो मैंने उतार लिया है। इसको हमेशा उल्टा करके रखें क्योंकि नीचे की तरफ पाइप होते हैं तो ये पाइप जो है ऊपर आ जाएंगे तो नीचे ऐसे डैमेज नहीं होंगे। तो इसी तरह आप साइड पर रख कर इसको अच्छे से वॉश भी कर सकते हैं हाई प्रेशर वॉशर की मदद से। ये है हमारी मुकम्मल इसकी बेस। इसको आप नॉर्मल कपड़े से, गीले कपड़े से इजीली वॉश कर सकते हैं नीचे, क्योंकि फ़ैन मोटर है तो फ़ैन मोटर को अगर आप शॉपर से अच्छे से कवर कर लेते हैं तो फिर तो आप इसको भी हाई प्रेशर से वॉश कर सकते हैं। बट नॉर्मली हम मैं क्या करता हूँ, या तो फ़ैन को अच्छे से पहले क्लियर करता हूँ फिर ही वॉश करता हूँ, नहीं तो इसको गीले कपड़े से ही हम वॉश कर लेते हैं। ये है हमारी ड्रेन जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी डस्टी है, तो ड्रेन को भी ईजिली अब आप बाहर निकाल सकते हैं। इसके ऊपर जो स्क्रू है इसको आपको खोलना पड़ेगा, ठीक है। हालांकि ये अलग से फिटिंग है ऊपर वाली, लेकिन इसको खोलना इसलिए पड़ेगा क्योंकि लेफ़्ट राइट से थोड़ी स्पेस बन जाएगी तो ड्रेन इजीली बाहर आ जाएगी। ये हमने स्क्रू ओपन की है, ये फिटिंग इस तरह से कुछ थी ताकि उसका पानी जो है इसमें यानी कि टपक सके, तो ये बेहतरीन है। और ये चीज़ जहन में रखें कि यहाँ पर साइडों पे बहुत सारे स्क्रू होते हैं, ठीक है। साइडों पर यानी कि जो जो चीज़ जहाँ जहाँ पर लगी है वहीं वहीं पर लगाएं, क्योंकि आप ऊपर थोड़ा सा भी लगा सकते हैं। ये देखिए ना, होल ऊपर भी है नीचे भी है, तो आप इसको नोट किया करें साथ साथ। और एक दो बार अगर आप कैबिनेट को ओपन कर लेते हैं फिर बंद कर लेते हैं तो आपका एक्सपीरियंस अच्छा हो जाएगा। अब बस हमने इजीली इसको जो है ड्रेन को भी बाहर निकाल लिया है। आप ड्रेन को भी इजीली वॉश कर सकते हैं। ड्रेन थोड़ी सी इसकी मतलब नॉर्मल ही होती है, अगर इसको अगर थोड़ा सा भी ज़ोर लगेगा, कोई चीज़ लगेगी तो ये डैमेज हो सकती है, इसलिए इसको केयर से आप रखें साइड पर, आराम से इसको वॉश करें और फिर इसको संभाल कर ईज़िली वापस लगा दें। अब यहाँ पर जो है हमारा मुकम्मल काम हो चुका है, आप देख सकते हैं ईज़िली हमने इसकी मुकम्मल डिटेल से हर चीज़ निकाल दी है। तो अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो भी जाकर ज़रूर देखें, उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल पर नहीं है तो हमारे Fully4world यूट्यूब चैनल को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आगे भी वीडियोस ऐसी ही मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।